पहचाने मुझे आप मेरी आवाज से पहचान लेते हैं हैपी हलोवीन बात करेंगे थोड़ी टोड़ी इस ऑक्टूबर 31 थोड़ा हलोवीन पर बात करेंगे थोड़ी एकनॉमिक्स पे उसके फैक्ट्स पे लोगों की परसेप्शन क्या है हलोवीन के मतालिक देखें युनाइट स्टेट्स में हलोवीन जो है वो मनाया जाता है ऑक्टूबर के आखरी दिन 31st ऑक्टूबर को जो कि आज 31st ऑक्टूबर है अच्छा लेकिन इसकी जो प्रिपरेशन है वो शुरू हो जाती है पूरा एक महीना पहले यहने लोग घरों के बाहर डेकोरेशन और जैसे यह स्केलेटन है कोई बाहर ग्रेवियार्ड बना देता है सारी चीज़ें यह पूरा एक महीना यह चलता रहता है मैं बताना चाहता हूँ लोग की बहुत सारी मिस्परसेप्शन है आउटसाइड युनाइट स्टेट्स हेल अलोवीन आता है यहने ऑक्टोबर 31 उस दिन शाम में यहने अराउंड वन दे संडाउन उस वक्त सब अपने घरों के बाहर बैठते हैं अच्छा वो लाइट्स ओन कर दी वो डेकोरेशन और पूरा स्केरी महौल फनी महौल ही सारी चीज़ें और अपने अपने यहने बाहर चॉकलेट्स पड़ी होती हैं युनाइट स्टेट्स में हर साल यहने अफ्टर 20 22 23 21 यह सब अराउंड 3 बिलियन डॉलर की 3.2 3.7 बिलियन डॉलर की सिर्फ चॉकलेट्स इस इवेंट की विक्ती है क्योंकि उस स्टाइल से चॉकलेट्स बंती है चाहे स्निकर्स हो मार्स हो चॉकलेट केंडीज हो मिल्क चॉकलेट हो सारी यहने इतना बड़ा काम होता है जो जाहर है कई मुलकों की GDP से भी आगे पीशे हो जाता है कि इतनी सिर्फ चॉकलेट्स बिखती है अच्छा इंट्रोस्टिंग बात यह है कि जब जैसे आज ऑक्टोबर 31 है अब क पर चॉकलेट पर दबा के सेल होती है और फिर वो लोग बाय करते हैं तो देखें यह तो है हैलोवीन का अब सवाल यह है मेरे लिए मैं आपको बताता हूं कि देखें लोग की परसेप्शन क्या है आउटसाइड यूनेट स्टेट्स लोग समझते हैं हैं हैलोवीन जो है ए पिलाने वाली बात होगी सही है ना जो करते हैं लेकिन असल में अगर आप हैलोवीन को देखें यहाँ पर तो यह एक फैमिली इवेंट है पार्टी होती है आफिसेज में या अपार्टमेंट्स में इधर उधर लेकिन रियल माइनों में जो है वो यह एक फैमिली इवेंट होता है कि बखायदा सारी families अभी गुजरती है सारी families और मुझे ये event इसलिए बहुत ज्यादा पसंद है कि इसमें किसी किसम की कोई discrimination नहीं होती यानि कि वो वहेद event है पूरे साल का क्योंकि there are lot of events we celebrate मैं खुद कितने event celebrate करता हूँ Eid है फिर दर Christmas आती है Thanksgiving है Black Friday ममी डैडड़ी डैड़ी दर तो कितने सारे event है और हर event के पीछे जाहर है आजकल तो आपको बता है economic objective होता है सरफ इस event का मैंने आपको बता दिया कितने billion dollar की chocolates में करी है लेकिन इस event ये event मुझे इसलिए बहुत ज्यादा पसंद है एक वज़ा तो होती है मौसम के फॉल में आता है दूसरी बहुत बड़ी वज़ा ये है कि यार हर शखस आपके घर के बार हर बच्चा आता है यानि वो बच्चा चाहे white हो वो किसी भी race का हो वो black हो वो Mexican हो वो Asian हो वो Indian हो पाकिस्तानी हो यानि कोई चीज़ इसमें नहीं देखी जाती है किसी किसम की कोई discrimination नहीं होती है और वो बच्चा आता है और आप उसको treat देते हो यानि वो बिला धड़क आपके घर के पास आता है और आप उसको कोई chocolate देते हो या वो खुद आके chocolates और candies उठाके ले जाता है तो यानि ये एक ऐसा event है जैसे बड़ा महबत और भरा event है ये यानि असल इसका काम ये नजर आता है अब यकीन ये बात आप बहुत सारे लोग comments में आके बोलेंगे के sir इसकी history तो ये है और फलाना धिमा का देखें history तो मैंने बहुत सारी जूट पढ़ ली तो मैं personally तो अब हैना history पढ़ता नहीं है ये ना तो क्योंकि मैंने बहुत जूट पढ़ ली है history में तो मैं तो present देखूंगा के present event कैसा है present event जो है जो इसको मैं पिछले 7-8 सालों से या इनाइट स्रेट्स में देख रहा हूं कि इससे ज्यादा event वह जिसमें महबते नजर आती हों लोग मिलते हों एक दूसरे से वनना कहां यार पढ़ोसी इतने दूर दूर जो पढ़ोसी कितने लोग आएंगे इविन दूसरी community से भी लोग आएंगे वाक करेंगे अचा अब हालात ऐसे हैं वहना पहले तो सिर्फ बच्चे ही वाक करते थे और आके चॉकलेट्स वगरा ले जाते थे लेकिन अब जाहरे दुनिया के हालात आपको पता है तो इसलिए पैरेंट्स भी वाक करते हैं अचा ये जो आप बोलेंगे ये स्केरी और ये सारी चीज़े क्या मनती है ये एक फन है ये जैसे मैंने ये फन में ये पहना है मास्क इस तरह पैरेंट्स भी पहनते हैं कोई न पुल के उस पार वाले ही सोचते हैं पुल के इस पार वाले भी सोचते के नहीं यार वो इवेंट कर रहे हैं क्योंकि हर बंदा उस इवेंट की रूप को नहीं जा रहा होता कि हर वो इवेंट हो कैसे रहा है हमारे नजदीक मैंने का न हमारी परसेप्शन क्या होती है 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 ह और enjoy करते हैं, economy भी चल रही है, family भी चल रही है, society भी चल रही है, सारी चीज़े चल रही है, चले अपना बहुत सारा ख्याल रुक है, and you have a great day now, thank you.